Hi friends, welcome back to my channel. तो बहुत ही इजी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और आज हम लोग बना रहे हैं दही भिंडी की सब्ज़ी। अगर आप भी रेगुलर भिंडी की सब्ज़ी खाकर बोर हो गए हैं तो एक बारी इस सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही अलग तरीके से बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो यहाँ पे मैंने ली है भिंडी और इसका टॉप और बॉटम हमने काट लिया है। इस रेसिपी के लिए हमें मीडियम साइज़ की भिंडी चाहिए और देखिए मैं किस तरीके से इसमें कट लगा रही हूँ बीच में। इसी तरीके से आपको सभी भिंडी में इसमें एक कट लगाना है। अगर आपके पास बड़ी भिंडी हो साइज़ में थोड़ी सी तो आप उसको टू पार्ट्स में डिवाइड कर लें। क्योंकि हमें डीप फ्राई करना है, इसीलिए हमने इसमें कट लगाया है, अदरवाइज़ ये भिंडी फट जाएगी। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पे हम यहाँ पे इसको फ्राई करेंगे और तीन से चार मिनट हमें लगेंगे इसको फ्राई करने में, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। तो ये देखिए हमारी भिंडी अब अच्छे तरीके से फ्राई हो गई है। तो अब हम यहाँ पर तैयार करेंगे दही का मिक्सचर। तो एक बाउल में मैंने डाली है दही और उसके बाद हमने इसके अंदर ऐड किया है बेसन। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे ताकि इसमें किसी भी तरह के लम्ब्स ना रहें। और जब ये बिल्कुल स्मूथ बैटर हो जाएगा तो हम इसके अंदर डालेंगे पानी। इसको भी अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसको अब एक साइड रख देंगे। इसके बाद हम अब तैयार करेंगे हमारा तड़का। तो कढ़ाई में मैंने डाला है यहाँ पे ऑयल। जब ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तो इसके अंदर हम डालेंगे मेथी दाना, राई, अजवाइन और जीरा। इसको अच्छे तरीके से भून लेंगे और जब ये अच्छे तरीके से भुन जाएगा तो उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे प्याज। इसे भी अच्छे तरीके से चला लेंगे और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे हरी मिर्च और इसी के साथ हम इसके अंदर ऐड करेंगे अदरक और लहसुन। मैं यहाँ पे सिर्फ अदरक डाल रही हूँ, अगर आप चाहें तो इसी पॉइंट पे लहसुन भी डाल सकते हैं। इसको अच्छे तरीके से भून लेंगे और जब ये अच्छे तरीके से भुन जाएगा तो हम इसके अंदर ऐड करेंगे टमाटर। टमाटर के साथ इसमें जाएगी हल्दी, लाल मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर और नमक। और अब हम इसके अंदर ऐड करेंगे थोड़ा सा पानी और इसको घी छूटने तक अच्छे तरीके से पकाएंगे। जब इसका घी बिल्कुल अलग हो जाएगा तो उस पॉइंट पर हम इसके अंदर ऐड करेंगे हमारा दही वाला मिक्सचर। अब दही जो आपको लेनी है वो रूम टेम्परेचर पर लेनी है। अगर आप ठंडी दही इसके अंदर डाल देंगे तो ये ऐड करते ही फट जाएगी। और इसको अब हमें लगातार चलाते रहना है जब तक इसमें एक बॉयल ना आ जाए। ये देखिए एक बॉयल इसमें आ गया है और पाँच मिनट के लिए इसको सिम गैस पर हम पका लेंगे और उसके बाद हम इसके अंदर ऐड करेंगे हमारी फ्राइड भिंडी। इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और सबसे एंड में हम इसके अंदर डालेंगे अमचूर पाउडर और गरम मसाला। इसे भी हम अच्छे तरीके से मिला लेंगे और तीन से चार मिनट के लिए इसको और पका लेंगे। ये देखिए अब हम इसके अंदर लगाएंगे एक फ़ाइनल तड़का। तो तड़का पैन में आप डालें थोड़ा सा ऑयल, उसके अंदर ऐड किया है हींग और कश्मीरी लाल मिर्च और ये तड़का हम अपनी दही भिंडी पे लगाएंगे। ये देखिए इसको अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और अब ये बिल्कुल तैयार है। आप इसको पराठे के साथ खा सकते हैं या चावल के साथ भी खा सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगती है।